उत्तर प्रदीश का जन्पत बरिली जहां शेशगाड कस्बे के एक निजी अस्पताल में एक महला ने अजीब गरीब बच्चे को जन्द दिया है बच्चा ऐसा जिसे हम आपको दिखा नहीं सकते लेकिन ये जरूर बताएंगे कि आखिर इस बच्चा अजीब क्यों है दरसल बच्चे के शरीवें बाले और रंग भी अजीब है वहीं बच्चे के मूँ में दाथ भी है अजीब करी बच्चे को देखने के लिए दूर दूर से लोग देखने आ रहे हैं वहीं चेकस्तों का कहना है कि बच्चा दुलब अनुवानशिक तवेकार यानी हाले क्विन एक्थियोसिस से गरसित है बच्चे के जन किसमें उसका बड़ा सेर बड़ी आखें वब शरीर पूरी तर सफेद था कुछा जगे-जगे से फटी हुई थी कि दुटी है र्विटियोसिस दुटी है तो इसके विए सबसे सुखा-सुखा हो जाता है तो कही बच्चे तो एक हफते के उपर भी जिन्दा नी रह पाते हैं को दो-तीन हपते में बिचारे चले जाते हैं जो सबसे ज्यादा जिया है वो 25 साल का बंदा है नीली नाम का नीली शाहिन के नाम से हैं। लेकिन इलाज का देखो हैसे आपको स्किन को ही मुश्राइज करते रहे हैं। तो इसके लिए थोड़े दवाईया होती ही मदद करती हैं। आपको एक्स्टेंसिव मॉश्राइजिशन आपको करना रहे हैं। इसके जो इसकी सपल हो जाए, ड्राइन आ रहे हैं। जैसा हमने कई कुछ बच्चों में देखा कि समय के साफसे शरीकी थोड़ी सी वह बढ़ जाती है। थोड़ी केर अच्छी में जाती है, तो इसके जो सब हील हो जाती है। इस चत्ते पत्ते बढ़े सब ठीक होने लगते हैं। और बच्चे फिर वह ठीक हो जाती है। लेकिन चुकि एक गुद्वेती चीज तो है ना गड़बड है। तो वो कहाँ जाएगे। इस ते कई बार बच्चों का सर्वाइवल बड़ा मुश्किल है। बता दे कि बच्चे का जन तीन दिन पहले कस्पे के एक निजी अस्पताल में हुआ था। उसके पूरी शरीप बाल थे और मुह के अंदर दांत थे। नहीं पूरी शरी के तुच्चा सफेद पड़ी हुई थी। तुच्चा कई जगे से फटी हुई थी। और होट भी अजीब बड़े-बड़े थे। जिसे देख परिशान परिजन उसे दिली की कलावती अस्पताल लेकर पहुँचे। जहां डॉक्टरों ने बताया कि एक हार्लोकिन बीबी है। बच्चे को उसके माबाप बापस बरेली ले आए। बाद में उसकी मौत हो गई। जैनकरी के नुसार आपको बता दें कि हार्लोकिन इच्च थियोसस से एक दोलब बीमारी है। तो कई बर ये बीमारी दवाओं के रियक्शन से भी हो सकती है। वहीं उन्होंने बताया कि नंबजास शुषों में जन्म के समय ये बीमारी दिखाई देती है। तच्चा मोटी और पपडी की तरह होती है। ये बीमारी एक जीन म्यूटीशन के कारण होती है। जिसका सीधा प्रभाव तच्चा की कोशिकाओं पर पढ़ता है। आएल निकलता है, जिससे सिक्राइल ठीक है ऐब इस बच्चे में पिल बनता ही। तो जो चिंपरी बनती है। जो लेयर आती है, उसको कुछ भी moisturizing layer नहीं होती है तो वो dry हो जाती है जब skin dry होती है तो peel-off छिल-चल के गिरने लगती है peel-off होती है अब शरी कहता है ऐसे तो नहीं चलेगा क्योंकि चम्ड़ी हमारे शरी का सबसे बड़ा आंगे पुरी को cover करता है उसी से infection अदर जाने से रुखता है तो वो बहुत ज़्यादा बनाने लगता है अच्छा वो layer गिर रही है चलम में और बना लो तो ऐसे layer हों के layer to layer बन जाती है अब चुकि चम्ड़ी के अंदर कोई loj तो है नहीं जो loj आती ही वो तो उसी से आती है जो अपने शेर में तेल होता है तो वो loj तो आ नहीं रही तो क्या होता है कि उनकी आखें बो यू खुच जाती है और यह खुच जाती है कुट्लियां उपर revert हो जाती है जहां पर फिचना शिरू गया तो बच्चे का जो बिभस रूप बन जाते हैं पंजाब के उसरी टीवी के लिए बरेली से जावेद खान की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दवाए